Guys welcome back to our channel. आज हम करने वाले हैं चैप्टर नंबर एट जो है Indo-Islamic Architecture. बहुत इंपॉर्टेंट है ये आपके आईएएस एग्जाम के लिए भी एंड आपके इलेवेंथ क्लास के एग्जाम के लिए भी। तो fine arts का सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर अगर कोई है जहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं तो यही है। इसके बारे में हम डिटेल में करेंगे एंड ये थोड़ा लंबा चैप्टर है तो हो सकता है हम इसको भी दो पार्ट्स में करें। सो सेवनटीन और एटीन सेंचुरी में हमें पता है, सेवन्थ और एट सेंचुरी में हमें पता है कि इस्लाम जो है काफ़ी ज़्यादा स्प्रेड होने लग गया था। तो सऊदी अरेबिया से निकल के वो यूरोप में स्पेन तक पहुंचा और एशिया में इंडिया तक पहुंचा। इनिशियली इंडिया में थोड़ा पीसफुली आया, जैसे मुस्लिम ट्रेडर्स के थ्रू, मर्चेंट्स के थ्रू या और होली मैन के थ्रू। एंड कहा जाता है कि जो फर्स्ट मॉस्क भी बनी वो सदर्न इंडिया में बनी, मालाबार कोस्ट के पास बनी। जो नॉर्थ इंडिया के अंदर कॉन्क्वेस्ट हुआ इस्लाम का वो काफ़ी ज़्यादा ब्लडी था, वो काफ़ी ज़्यादा हॉरिफाइंग था। और नॉर्थ इंडिया में जो मॉडर्न डे पाकिस्तान वाला एरिया है वहाँ पे ये थ्रू फाइट्स आया सिक्स हंड्रेड ईयर्स अगो। तो जी इनिशियल मुस्लिम ट्रेडर्स आए या फिर जो कॉन्करर्स भी आए, उन्होंने सिंध और गुजरात जैसे शहरों में कुछ कुछ बिल्डिंग्स बनाना शुरू कर दिया। लेकिन लार्ज स्केल अगर हम कहें कि कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ वो थर्टीन सेंचुरी में शुरू हुई, जिसके अंदर दिल्ली सल्तनत का बहुत बड़ा रोल रहता है। और टर्किश कॉन्क्वेस्ट जो था नॉर्दर्न इंडिया का, दिल्ली वाले हिस्से का, वो कंप्लीट हो गया। By the twelfth century, India was already familiar with the monumental constructions in grandiose settings. तो इंडिया पहले ही ट्वेल्थ सेंचुरी तक काफ़ी फेमिलियर था कि बड़े बड़े स्ट्रक्चर्स कैसे बनाए जाते हैं। Certain techniques and embellishments were prevalent and popular, such as trabeation, bracket pillars and lintels to support a flat roof or a small shallow dome. तो जो टेराबेटियन स्टाइल है जिसके अंदर आप पिलर्स के थ्रू एक शॉर्ट स्ट्रक्चर को सपोर्ट करते हो, रूफ को सपोर्ट करते हो, वो चीज़ हमारे पास पहले ही थी। While the arches are shaped in wood and stone, they were unable to bear the weight of the top structure. Now, however, the arcuate form of construction was introduced gradually, in which the arches would support the weight of the domes. तो अब एक नया आर्च सिस्टम आने लग गया था जिसके अंदर काफ़ी ज़्यादा वेट जो था वो भी सहा जा सकता। Such arches are needed to be constructed with voussoirs, series of interlocking blocks. तो एक के अंदर एक जैसे ब्लॉक्स होते हैं छोटे बच्चों के, आपने देखा होगा इस तरह से है, एक इस तरह से है, तो आपस में इंटरलॉक हो जाते हैं। तो इंटरलॉकिंग ब्लॉक्स से इसे बनाया जाता था एंड फिटेड विद की स्टोन्स, और उसके बीच में एक की स्टोन डाल दिया जाता था ताकि ये खुले ना। The domes resting on the pendentives and squinching level spanning of large spaces leaving the interior free pillars. तो डोम्स की सबसे बड़ी खास बात क्या होती थी, ये पिलर फ्री बना देते थे अंदर वाले स्ट्रक्चर को। A noteworthy aspect of these mig- uh, migrations and conquests of that Muslims absorbed many features of the local cultures and tradition, combined them with their own architectural practices. तो जो मुस्लिम माइग्रेंट्स आते थे या कॉन्क्वेस्ट करने इन्वेडर्स आते थे, उन लोगों ने जितना भी हमारा आर्ट एंड आर्किटेक्चर था वहाँ के एलिमेंट्स और अपने एलिमेंट्स जो अपने साथ लाए होते थे अलग अलग कंट्री से, उस चीज़ को मिक्स कर देते थे। तो जैसे डोम्स हैं, डोम्स ओरिजिनली टर्की के हैं, और टर्की ओरिजिनली क्या था, Anatolia plateau. Anatolia plateau originally क्या था, रोमन एम्पायर का हिस्सा। कौन से वाला Roman empire, eastern Roman empire. इसको बैजेंटीन एम्पायर भी बोलते हैं।
और यहाँ का प्रोमिनेंट किंग कौन सा था? प्रोमिनेंट किंग था इसका, हमने वर्ल्ड हिस्ट्री में पढ़ा हुआ है, कॉन्स्टेंटीन। इसके नाम पे सबसे बड़ा शहर रखा गया था कॉन्स्टेंटिनोपल। कॉन्स्टेंटिनोपल कौन सा शहर है? मॉडर्न डे इस्तानबुल। और modern day Istanbul modern day Turkey की कैपिटल भी है, कॉन्स्टेंटिनोपल। और कॉन्स्टेंटिनोपल के अंदर सबसे बड़ा डोम स्ट्रक्चर कौन सा बनाया गया था जो बहुत मशहूर हुआ था उस टाइम पे? हगा सोफिया। और हगा सोफिया उस टाइम पे एक कैथीड्रल कह लो, चर्च कह लो था। उसके बाद जब मुस्लिम्स ने इस पर अटैक किया तो इसको मॉस्क बना दिया। बाद में जब डेमोक्रेसी आई कमाल पाशा आतातुर्क के राज में, तो उन्होंने इसको म्यूजियम कर दिया। एंड अब जो अर्दोगान हैं, जो प्रेजेंट प्रेसिडेंट हैं टर्की के, वो चाहते हैं इसको दोबारा से मॉस्क बनाना। Thus, in the field of architecture, a mix of many structural techniques, stylish shapes, surface decoration came out through constant interventions of acceptance, rejection, modification of architectural elements. तो हर एक तरह की एक्सपेरिमेंटेशन के बाद जो चीज़ें हैं वो बनाई गई। These architectural entities और categories showcasing multiple styles are known as Indo-Saracenian और Indo-Islamic architecture. Hindus conceived manifestation of gods everywhere in multiple forms as a part of their religious faith, whereas Muslim thought of only one with Muhammad as their prophet. तो ये कुछ हमें रिलीजियस डिफरेंसेस बताए गए हैं। Hence Hindus adorned all the surfaces of sculptures and paintings. Muslims forbid to replicate living forms or any surface. Developed their religious art and architecture consisting of the arts of arabesque, geometrical patterns, calligraphy on plaster and stone. तो क्योंकि इस्लाम के अंदर मूर्ति पूजा वगैरह मना था या ह्यूमन या एनिमल फॉर्म्स बनाना मना था, तो इसीलिए उन लोगों ने ज्योमेट्रिकल डिज़ाइंस या पैटर्न्स या कैलीग्राफी या एब्स्ट्रैक्ट पेंटिंग्स या फिर आपकी फूल पत्तियाँ, इन तरह की चीज़ों का ज़्यादा इस्तेमाल किया। कैलीग्राफी का मतलब जो सुंदर हैंड राइटिंग में हम कुछ लिखते हैं। ये हमें कुतुब मीनार की फोटो दिखाई हुई है दिल्ली की। Topologies of structures. Keeping in mind the religious and secular necessities, architectural buildings like mosque for daily prayers, Jama Masjids, tombs, dargahs, minars, hammams, formally laid out gardens, madrasas, sarais and caravanserais, khos minars etc. were constructed over a period of time. तो बहुत सारी चीज़ें मॉस्क के अलावा भी बनाई जाती थी, जैसे कि इसके अंदर आपके टूम्स हो गए जो राजा वगैरह हुए, दरगाह होगी किसी पीर वगैरह की, मीनारें हो गई मैसेजेस वगैरह पहुंचाने के लिए, हमाम्स हो गए जो कि पब्लिक बाथ सिस्टम्स होते थे कि अगर लोग इकट्ठे वहाँ पे बात कर रहे हैं, जैसे सपोज करो एक बड़ी फैमिली है या नोबिलिटी है वो। Thus there were additions to the existing buildings of the subcontinent. तो ये सब चीज़ें जो थी वो एक नई तरह की चीज़ें लाई सब कॉन्टिनेंट में। Architectural edifices in Indian subcontinent as elsewhere in the world were constructed by wealthy people. तो अगेन अमीर लोग ही होंगे जो सपोज करो हमाम है तो किसी अमीर फैमिली के पास ही हमाम होगा कि एक बड़ा सा वॉशरूम जिसके अंदर आज की डेट में आप कह लो स्पा सोना वाला फैसिलिटीज़ आपको मिला हुआ है, तो वो छोटे लोगों को तो मिल नहीं सकता। They were in descending order rulers, nobles and their families, merchants, merchant guilds, rural elite, devotees of a cult. तो ऑफकोर्स अगर कोई डिवोटीज़ हैं, प्रेयर वाले हैं, तो उनको भी कुछ ना कुछ ऐसी फैसिलिटीज़ मिल जाती हैं। In spite of their obvious Saracenic, Persian and Turkish influences, Indo-Islamic structures were heavily influenced by prevailing sensibilities of Indian architecture and decorative forms. तो ये जहाँ से भी ओरिजिनल आइडिया आया था उसके अलावा भी इंडियन आर्किटेक्चर का इन सभी में काफ़ी बड़ा रोल था। A lot dependent on the availability of material, limitations of resources and skills in the sense of aesthetics of patterns. तो ऑफ कोर्स बाकी चीज़ों पे भी मटेरियल पे डिपेंड करता था कि यहाँ पे मटेरियल वो है कि नहीं जो इन्हें चाहिए, उस तरह की स्किल्स है कि नहीं, उस तरह की लेबर है कि नहीं, वो सब चीज़ें भी इफेक्ट करती थी। Though religion and religious, religiosity were very important to the people of medieval India, as elsewhere, they borrowed architectural elements liberally. तो रिलीजन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता था, लेकिन आर्ट एंड आर्किटेक्चर के टाइम पे या आप कह सकते हो कला के टाइम पे, संस्कृति के टाइम पे वो ये नहीं देखते थे कि किस रिलीजन की चीज़ है। तो वहाँ पे सिर्फ ये देखा जाता था कि आर्किटेक्चर में क्या चीज़ हम बेटर कर सकते हैं, तो इसीलिए वो चीज़ें अडॉप्ट हो जाती थी। Categories of style. The study of Indo Islamic architecture is conveniently categorized into imperial style जो कि दिल्ली सल्तनत का था, प्रोविंशियल स्टाइल जो मांडू, गुजरात, बंगाल और जौनपुर का है, मुगल स्टाइल दिल्ली, आगरा और लाहौर का, एंड दखनी स्टाइल बीजापुर, गोलकोंडा का। These categories help us understand better specifications of architectural styles rather than putting them in immutable slots. तो इससे हम बेटर अंडरस्टैंडिंग कर पाएंगे, इनको क्लासीफाई कर पाएंगे। ये अजमेर फोर्ट, आमेर फोर्ट जो है जयपुर का, उसके अंदर की आपको जाली सिस्टम दिखाया गया है जिसको इंट्रिकेट जाली बोला जाता है। तो आप देख सकते हो बिल्कुल फिक्स्ड पैटर्न है, ज्योमेट्रिकली परफेक्ट है और एक, एक सार सब कुछ बनाया गया है और ये पूरा जालियों का तैयार किया गया है काम। Architectural influences. Amongst the provincial style, the architecture of Bengal and Jaunpur is regarded as distinct. Gujarat was said to have marked regional character of patrons borrowed the elements from regional temple traditions such as toranas, lintels and mihrabs, carvings of the bell and chain motifs, and carved panel depicting trees, tombs, mosques and dargahs. The 15th century white marble dargah of Sheikh Ahmed Khatu of Sarkhej is a good example of provincial style and is heavily influenced from the decoration of the Mughal tombs. तो बेसिकली आर्किटेक्चरल इन्फ्लुएंसेस में हमें बताया गया कि लोकल और मुगल ट्रेडिशंस जो थे या इस्लामिक ट्रेडिशन जो थे वो मिक्स होते थे, और उसका हमें एग्जांपल दिया हुआ है शेख अहमद खाटू ऑफ सरखेज के जो दरगाह है। नेक्स्ट आता है decorative forms. Dadu panel of wall दिखाया गया है आगरा के अंदर। तो ये किस्म का जैसे आप मॉडर्न डे टाइल्स पे देखते हो एक यूनिफॉर्म सा पैटर्न बनता है, उस तरह का पैटर्न है। These forms include designing on the plaster through insertion और stucco. The designs were either left plain or covered with colors. Motifs were also painted on carved in the stones. These motifs, motifs, motif का मतलब logos, included variety of flowers both from the subcontinent and places outside, particularly Iran. तो ईरान के अंदर, पर्शिया के अंदर जो चीज़ें मिलती थी वो भी यहाँ पे देखने को मिलती हैं।
The lotus bud fringe was used to great advantage in the inner curves of the arches. Walls were also decorated with cypress, chinar and other trees as also the flower vases. Many complex designs of the flower motifs decorating the ceilings were also to be found on the textiles and carpets. In the 14th and 15th, 16th centuries, tiles were also used to the surface of the walls and the domes. Popular colors were blue, turquoise, green and yellow. तो हमें पॉपुलर कलर्स बताए गए हैं और टाइल्स के बारे में कुछ और इन्फॉर्मेशन दी गई है। Subsequently the technique of tessellation, mosaic design, ये इंपॉर्टेंट है। मोज़ेक का मतलब होता है रंग बिरंगे जो आप कह सकते हो कलाकृति है, एक फिक्स्ड पैटर्न है वो। एंड पिएट्रा डूरा, ये इंपॉर्टेंट है, ये पूछ लेते हैं। Were made you, uh, made use of the surface decoration particularly in the dado panels of the walls. तो पिएट्रा डूरा क्या होता है? पिएट्रा डूरा भी इस तरह का एक एब्स्ट्रैक्ट वर्क है, लेकिन उसके अंदर हीरे मोती लगाए होते हैं। तो सपोज करो कि ये जो है अंदर है, यहाँ पे जेम्स लगा दिए, कोई और प्रीशियस स्टोन्स लगा दिए, तो इसको हम पिएट्रा डूरा बोलते हैं। At times, lapis lazuli were used in the interior walls or on the canopies. Other decorations included arabesque, calligraphy and high and low relief carvings and profound use of jalis. The high relief carving has three-dimensional look. The arches are plain and squat and sometimes high and pointed. तो आर्चेज जो हैं वो पॉइंटेड भी हो सकती हैं इस तरह से और कई बार प्लेन भी हो सकती हैं। From the 16th century onwards, arches were designed with the trefoil or multiple foliation. Spandrels of the arches were decorated with modulations and bosses. The roof was a mix of central dome and other smaller domes, chhatris and tiny minars. तो ये हमें कुछ और इन्फॉर्मेशन दी हुई है, ये हमारे इतनी ज़्यादा काम की नहीं है। एंड ये पेट्रा डूरा का हमें एक और एग्जांपल दिया हुआ है, तो आप देख सकते हो ये आर्किटेक्चर का एक सिंबल सा बना दिया, एक फ्लावर्स का सिंबल बना दिया, और ये जो सारी चीज़ें हैं ये पत्थर को बाद में इसमें इनग्रॉस किया गया। तो मार्बल को काट के या जो भी पत्थर है, प्रीशियस स्टोन है, उसको काट के इसके अंदर फिट किया गया है। तो इस तरह की चीज़ें आपको मंदिरों में भी देखने को मिलती हैं। The central dome was topped with an inverted lotus flower motif and metal and stone pinnacle. Materials of construction. The walls in all the buildings were extremely thick and were largely constructed with the rubber masonry. तो जो वॉल्स होती थी वो काफ़ी थिक होती थी और रबर मैसनरी यानी कि सीमेंट वगैरह का जो उस टाइम पे होती थी उससे इस्तेमाल किया जाता था और वो इजीली अवेलेबल भी होती थी। तो इसके अंदर लाइमस्टोन का काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता था। इसके अलावा जो चूना वगैरह वो भी यूज़ होता था। An amazing range of stones were utilized for construction of such as quartzite, sandstone, buff, marble, etc. Polychrome tiles were used to great advantage to finish the walls. तो ये सब चीज़ें हमें बताई गई हैं। मार्बल का भी इस्तेमाल होता था, मेन चीज़ मार्बल है। From the beginning of the 7th century, bricks were also used for construction and these imparted great flexibility to the structures. तो ईंटों का भी इस्तेमाल होने लगा था। In this phase there were more reliance on local material, और उस टाइम पे लोकल मटेरियल पे ज़्यादा हम ध्यान देते थे। अभी हमें एरियल व्यू दिखाया गया है दौलताबाद फोर्ट का, दौलताबाद के किले का।
Building monumental forts with embellishments was a regular feature in the medieval times, often symbolizing the seat of power of a king. तो जो किला होता था एक तो वो प्रोटेक्शन देता था और एक सीट ऑफ पावर भी दिखाता था किंग की। When such forts were captured by attacking an army, vanquishing ruler either lost the competitive power of his sovereignty. तो बेसिकली अगर आपने किसी के किले को फतेह कर लिया तो आप जीत गए उस राज्य को। This was because he had to accept the sovereignty of the victorious king. Some examples of strong, complex and edifices which still exercise in imagination of visitors are the forts of Chittor, Gwalior, Daulatabad, earlier known as Devgiri and Golconda. Commanding heights were utilized to great advantage to construct fort. तो जितना ऊंचाई पे आप बना रहे हो, एक तो ऊपर से नज़र रख सकते हो, ऊपर से नीचे मारना तोपों से या तीर वगैरह से भी आसान होता है और नीचे वालों को ऊपर चढ़ना मुश्किल होता है। तो हाइट जो थी आपको एक बहुत अच्छी एडवांटेज देती थी, स्ट्रेटेजिक एडवांटेज देती थी और आपकी सिक्योरिटी को इंश्योर कर पाती थी। Unflattered and unhindered space to make residential and official complexes while simultaneously creating a sense of awe in the people. तो जो आम लोग थे वो भी डर के रहते थे और इनके लिए एक स्पेशल एरिया बन जाता था जहाँ पे रेजिडेंशियल या अफसरों के कॉम्प्लेक्सेस बन जाते थे। Other complexity woven into such topography were concentric circles of outer walls in Golconda so that the enemy had to breach all the stages before getting in. तो अगेन कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स में इस तरह से बनाया जाता था ताकि सारे जब दरवाजे भेजें तभी वो अंदर वाले फोर्ट में, एक्चुअल फोर्ट में आ सके और तब तक उसको ढूंढ के मार दिया जाए। ये ग्वालियर के फोर्ट की हमें इमेज दिखाई गई है। Daulatabad had several strategic devices to confound the enemy, such as staggered entrances so that the gates could not be opened even with the help of elephants. और इस तरह के दौलताबाद के अंदर इंतजाम किए गए थे कि हाथी भी उस गेट को ना तोड़ पाए। It also had twin forts, one within other but a higher elevation accessed by the complex defense design arrangements. तो कॉम्प्लेक्स डिजाइन अरेंजमेंट थी, दो फोर्ट्स बनाए गए थे एक के अंदर एक। One wrong turn in the labyrinth or complex pathway could lead to the enemy soldier going into circles and falling to death several hundred feet below. तो जैसे कि आप मेजेस देखते हो पुरानी मूवीज में या हॉलीवुड में देखते हो कि मेज के अंदर ही खो के मर जाता है, डेथ ट्रैप्स होते हैं, उस तरह की चीज़ें यहाँ पे देखने को मिलती थी। Gwalior Fort was invincible because its steep height made it impossible to scale. It had many inhabitations and usages. Babur, who did not find ma- much merit in many things he saw in Hindustan, was said to have been overawed at the sight of the Gwalior Fort. Chittor bears the distinction of being the largest fort in Asia and was occupied for the longest length of time as a seat of power. तो चित्तौड़गढ़ जो है ये लार्जेस्ट फोर्ट ऑफ एशिया है और जो आपका ग्वालियर फोर्ट है उससे बाबर भी घबरा गया था। In many, uh, it has many uh, types of buildings including stambhas, towers to signify victory and bravery. It was repeat with the numerous water bodies. तो वाटर बॉडीज भी अंदर ही दिखाई जाती थी। Innumerable acts of heroism have been associated with the principal people on the fort, forming the substance Of many a legend. An interesting aspect associated with the fort is that within the palace, complex stylist and decorative influences were absorbed most liberally. तो पैलेस के अंदर भी अलग अलग तरह की जो स्टाइल्स हैं या डेकोरेटिव इन्फ्लुएंसेस हैं, चाहे वो किसी भी रिलीजन के हों, उनको यूज़ किया जाता था। नेक्स्ट आता है मीनार्स। Another form of stambha और tower was a minar, it's common feature in the subcontinent. Two most striking minars of the medieval times are Qutub Minar and Chand Minar of Daulatabad. ये चांद मीनार है दौलताबाद की, कुतुब मीनार हमने शुरू में देखा था। The everyday use of the minar was azaan और कॉल फॉर प्रेयर। तो इसके अंदर खड़े होकर बुलाया जाता था लोगों की भी प्रेयर करने आ जाओ। Its phenomenal height, however, symbolized that might be power of the ruler. The Qutub Minar also became associated with the much revered saint of Delhi, Khwaja uh, Qutubuddin Bakhtiyar Kaki. तो एक सूफी सेंट के साथ एसोसिएटेड थी दिल्ली वाली मीनार, और इसका मेन काम होता था अजान के लिए बुलाना, लेकिन ये पावर ऑफ रूलर भी दिखाती थी कि वो कितने बड़े एरिया को कंट्रोल कर रहा है। The Qutub Minar, built in the 13th century, 234 feet high, tapering tower divided into 5 stories. पांच स्टोरीज है, 234 हाइट इसकी। The Minar is a mix of polygonal and circular shape. It is largely built of red and buff sandstone with the use of marble in upper stories. और अपर स्टोरीज में थोड़ा बहुत मार्बल भी यूज किया गया है। It is characterized by high decorated balconies and bands of inscription intertwined by foliated designs. Chand Minar, in, built in the 15th century, is 210 feet high. Tapering tower divided into 4 stories. जो चांद मीनार इसमें चार स्टोरीज हैं और इसको पेंटेड किया, पेंट किया हुआ है पीच कलर से। Its facade one boasted of the chevron painting on the encaustic title work, bold bands and Quranic work. Although it looked like an Iranian monument, यानी कि पर्शियन मॉन्यूमेंट जैसा लगता है, ईरान जैसा लगता है, it was combined handiwork of the local architects, those of Delhi and Iran. लेकिन ये कॉम्बिनेशन था जिसमें दिल्ली और ईरान दोनों जगह के लोगों ने काम किया था। टॉम्ब ऑफ इतमादुल्ला, इतमादुल्ला ये आगरा में है। टूम्स की बात करेंगे, monumental structure over the graves of rulers, royalty was popular feature of medieval India. तो जो भी राजा रूजा होते थे वो अपना मकबरा खुद बना लेते थे। Some of the well known examples of such are Ghiyasuddin Tughlaq, Humayun, Abdur Rahim Khan Khana in Delhi, Akbar, Itmaduddaula in Agra. According to the Anthony Wells, the idea behind the tomb was eternal paradise, कि आपको हमेशा के लिए जन्नत या हेवन मिल जाएगा as a reward for being a true believer on the judgment day, क्योंकि आप भगवान के अंदर आपका अटल विश्वास था, अल्लाह के अंदर आपका अटल विश्वास था। This led to the paradisical imagery for tomb construction. इसीलिए जो टूम था उसको पैराडाइज की तरह आसपास अच्छे गार्डन्स, मार्बल, बेस्ट चीज़ों से उसे लेस किया जाता था। Beginning with the introduction of Quranic verses on the wall, the tomb was subsequently placed within the paradisical elements which such as garden or near a body of water or both. तो गार्डन, वाटर वगैरह जो कि बहुत ही ज़्यादा हम अच्छा मानते हैं कि हेवनली चीज़ें होती होंगी, स्वर्ग में ऐसा होता होगा। As in the case of Humayun tomb and Taj Mahal. Which of the following Char Bagh site. और इस बाग को हम क्या बोलते हैं? चार बाग बोलते हैं। Surely through such vast expansion of structured and stylized places could not have been extended. Indeed, Intended only to signify peace and happiness in the next world, but also showcase majesty, grandeur and might of the person who is buried there. तो ऑफ कोर्स इसके पीछे सिर्फ यही कारण हो ऐसा नहीं हो सकता, इसके पीछे उस पर्सन की इंपॉर्टेंस दिखाना, उसकी अमीरी दिखाना और उसका जो ग्रैंड लाइफस्टाइल था वो दिखाना भी होता था। इसीलिए जितना बड़ा राजा होता था उतना ही उसका खास तरह से मकबरा बनाया जाता था, महँगा मकबरा बनाया जाता था। नेक्स्ट आता है sarai. Hugely interesting feature of medieval India was the sarais which ringed cities and dotted the vast space of Indian subcontinent. तो सराइज बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते थे और सराइज होते क्या थे, एक सिंपल स्क्वायर या रेक्टेंगुलर प्लान के ऊपर होते थे जो एक टेम्परेरी अकोमोडेशन मिलता था कोई भी ट्रैवलर है उसके लिए। तो ट्रैवलर्स है, पिलग्रिम्स हैं, उस टाइम पे होटल्स या रेस्टोरेंट्स का इतना कंसेप्ट नहीं होता था, तो वो सराय में जाके रुक सकते थे। तो ये पब्लिक डोमेन के होते थे और इसके अंदर अलग अलग कल्चरल बैकग्राउंड के आपको लोग मिलते थे। तो क्रॉस कल्चरल इंटरेक्शन हो गया, इन्फ्लुएंसेज हो गया, या और जो इंटरेक्शन हो सकती है लोगों के बीच में, ट्रेडिंग हो सकती है, वो सब चीज़ें यहाँ पे की जाती थी। तो ये अपने आप में एक बहुत यूनिक फीचर था। फिर आ जाता है structure for common people. One of the greatest architecture of the medieval India was the upcoming of the styles together, techniques and decoration in the public and private spaces of non royal section of the society. यानी कि आम लोगों के लिए भी नए आर्किटेक्चरल डिजाइन देखने को मिलते थे। These included building for domestic usage, temples, mosque, khanas, hermits और सूफी सेंट्स जहाँ पे रहते थे, दरगाह, कॉमेमोरेटिव गेटवेज यानी कि कोई स्पेशल चीज़ बनाई हो जैसे बुलंद दरवाज़ा, pavilion of buildings, gardens and bazaars etcetera. ये हमें क्लोजअप में दिखाया हुआ है और यहाँ पे आप देख सकते हो ये कैलीग्राफी की हुई है। उसके बाद ये हमें मांडू दिखाया हुआ है, यहाँ पे भी आप देख सकते हो पानी आसपास है और ये एक मिडीवल इंडिया का स्ट्रक्चर है। The city of Mandu is located in 60 miles from Indore, Madhya Pradesh के अंदर है ये। एट एन एलिवेशन यानी कि ऊंचाई है 2000 फीट की। It overlooks the Malwa plateau in the north and Narmada valley to the south. Mandu's natural defense encourages the consistent inhabitants by Parmar Rajputs, Afghans and Mughals. As a capital city of the Ghori dynasty, founded in the Hoshang Shah, by Hoshang Shah, it acquired a lot of fame. Subsequently, Mandu was associated with the romance of Sultan Baz Bahadur and Rani Rupmati. The Mughal resorted to it for pleasure during the monsoon seasons. तो मुगल्स भी मानसून में यहाँ पे जाया करते थे, ये बताया गया है। और सुल्तान बाज बहादुर और रानी रूपमती की कहानियाँ भी यहाँ पे प्रचलित हैं। ये होशांग शाह का टूम्ब है और ये नीचे हिंडो हिंडोला महल है। Mandu is typically representative of the medieval provincial style of art and architecture. It was a complex mix of official and residential cum pleasure places. तो यहाँ पे आपको ऑफिशियल प्लेसेस भी मिलेंगे, रेजिडेंशियल भी मिलेंगे और प्लेजर सीकिंग प्लेसेस भी मिलेंगे। इसके अलावा जो नॉर्मल लोगों के लिए कोई चीज़ें हैं, मॉस्क है, रिजर्वायर है, बाउलीज है, वो सब चीज़ें भी मिलेंगी। In spite of the size and monumentality, the structure were very close to the nature, designed in the style of arch pavilion. और इसके जो शेप है वो आर्च वाली है, वो हम देख ही रहे हैं। आर्च एंड डोम मेथड यहाँ पे यूज हुआ हुआ है। लाइट है, एयरी है और लोकल लोगों के पास है। और जो बिल्डिंग्स है ये हीट रिटेन नहीं करती थी तो अंदर से ठंडी रहती थी। Local stone and marble was used to great advantage. और जितना भी हो सके इन्होंने लोकल सामान यूज किया था।
So Mandu is a fine example of architectural adaptation of the environment. तो एनवायरनमेंट भी यहाँ पे हमने देखी कि प्रिजर्व की हुई थी, तो एक सस्टेनेबल डेवलपमेंट टाइप चीज़ हमें देखने को मिलती है। Royal Enclave located in the city comprises mostly of the complete and romantic set of buildings, a cluster of palaces and structures, official and residential, built around two artificial lakes. तो दो यहाँ पे आर्टिफिशियल लेक्स भी बनाई गई हैं। Hindola Mahal looks like a railway viaduct bridge with the disproportionately large buttress supporting the walls. तो ये आपको थोड़ा सा ब्रिज जैसा लग रहा है। Hindola Mahal look, uh, looks like a, ये हो गया। This was the audience hall of the Sultan and also a place where he showed himself to the subject. तो यहीं पे जो सुल्तान था वो लोगों से मिलता था। Batter was used very effectively to give an impression of swinging Hindola walls. तो यहाँ पे, अ, जो इफेक्ट आता था वो ऐसा लगता था कि जो वॉल्स हैं वो हिल रही हैं। नेक्स्ट आता है आपका Jahaz Mahal is an elegant two-story ship palace between two reservoirs with open pavilions, balconies, overhanging water and terrace. Built by Sultan Ghiyasuddin Khilji, it was possibly used as harem and as the ultimate pleasure for recreational, recreational resort. तो इसको रिजॉर्ट की तरह भी यूज किया जाता था, जो है Jahaz Mahal. It had a complex arrangement of water courses, terrace and swimming pool. तो टेरेस, स्विमिंग पूल, वाटर का इसमें काफ़ी अच्छा काम किया है, ये हमें यहाँ पे दिखाया गया है। Rani Roopmati's double pavilion perched on the southern settlements afforded a beautiful view of the Narmada Valley. तो जो रानी का महल था वहाँ से भी नर्मदा वैली दिखती थी। Baz Bahadur Palace had wide courtyard ringed with halls and terraces. The madrasa called Ashrafi Mahal also lies in ruins. Hoshang Shah tomb is a majestic structure with a beautiful dome. Marble jali work, porticoes, courts and towers. It is regarded as example of robustness of the Afghan structures, but it is a lattice work, curved brackets and toranas led it a softer. इस पैराग्राफ में बस एक ही याद रखनी है कि ये अफगान स्ट्रक्चर था। The Jama Masjid of Mandu was built on a large scale to accommodate many worshippers for the Friday prayers. तो फ्राइडे को जो नमाज होती है, जुम्मे की नमाज होती है, उसमें ज़्यादातर लोग आ सकें, इसीलिए इसको बड़ा बनाया गया था। It is entered through a monumental gateway topped with a squat dome, beyond which lies an open courtyard flanked with column clusters on three sides and tall top with smaller domes. तो वहाँ पे छोटे-छोटे डोम्स अलग-अलग भी दिए गए हैं। रेड स्टोन का इस्तेमाल किया गया है। The mimbar is a, a qibla liwan is supported on carved brackets and mihrab has a lotus bud fringe. तो ये कुछ और डिटेल्स के बारे में बताई गई हैं और ये इमेज हमें दिखाई गई है जामा मस्जिद मांडू की। Provincial style architecture of Mandu is regarded as too close to the structure of Imperial Delhi and to make a bold statement of the local tradition. Nevertheless, so-called robust austere Pathan architecture of Mandu with its surface embellishment of jalis, carved brackets, etc., and the lightness of the structure was an important intervention in the narrative of Indo-Islamic architectural experience. So again इसके बारे में कुछ और चीज़ें दिखाई गई हैं, तो खास चीज़ें नहीं है, बस आपको ये याद रखना है कि हाँ ठीक है कि लोकल ट्रेडिशंस को भी यूज़ किया गया था और जो इम्पीरियल दिल्ली वाली जो ट्रेडिशंस हैं, जाली का वर्क हो गया या कोई कर्व ब्रैकेट हो गया या कहीं आर्चेस का टाइप हो गया या फिर इस तरह से ये जो एक टिपिकल डिज़ाइन आ रहा है पॉइंटेड आर्च का, तो इस तरह की चीज़ें होंगी, ये सब चीज़ें भी इस्तेमाल की जाती थी।
नेक्स्ट आता है उसके बाद जी ताजमहल। ताजमहल की हमें यहाँ पे पिक्चर दिखाई हुई है। बहुत सारे लोग आप में से होंगे जिन्होंने इसको विजिट भी किया होगा। मार्बल का बना हुआ है, बहुत इंपॉर्टेंट टास्क है इंडिया का, बहुत इंपॉर्टेंट मॉन्यूमेंट है इंडिया का, काफ़ी ज़्यादा इनकम जनरेट करता है, काफ़ी सारे टूरिस्ट यहाँ पे आते हैं एंड सो ऑन, वो सब चीज़ें आपको पता ही हैं। फिर इसके साथ जो करंट अफेयर के टॉपिक लिंक थे कि एसिड रेन होती है यहाँ पे, जिसके कारण ये पीला पड़ रहा है, ख़राब हो रहा है, वो चीज़ें भी हमें पता है। ये कुछ और हमें इंटीरियर डिज़ाइन दिखाए गए हैं। So Taj Mahal was built in Agra by Shah Jahan as a mausoleum for his deceased wife Mumtaz Mahal. Taj Mahal was apogee of the evolutionary architectural process in the medieval India. तो ये हमें पता है कि मुमताज़ महल के लिए बनाया था, शाहजहां ने बनाया था, और ये अपने आप में एक यूनिक मेडिवल इंडिया का स्ट्रक्चर है। The sublimity of the building comes from the orderly simple plan of elevation, amazingly perfect proportion, symmetry and the ethereal quality of marble has lent to it the perfect setting of the Bagh, river and the pure outline of the tomb silhouette against the sky. तो बहुत ही शानदार नज़ारा है, नदी का किनारा भी है, उसके बाद आपके चार बाग भी हैं, यहाँ पे आपका ताजमहल हो गया, उसके बाद आपके चार बाग वाला स्टाइल भी है, नदी पास ही में जा रही है और स्काईलाइन के साथ भी बहुत अच्छा मैच करता है। और डे एंड नाइट में इसकी जो लुक है वो बहुत डिफरेंट आती है। सूरज की टाइम पे अलग लुक आती है, बादलों के कलर के हिसाब से क्योंकि वाइट कलर है वो रिफ्लेक्ट करता है तो वो और अच्छी लुक देता है। उसके बाद रात में मून लाइट को रिफ्लेक्ट करता है, पानी रिफ्लेक्ट करता है, तो एक और ख़ास तरह की लुक देता है। The Taj, uh, Taj complex is entered through a monumental red stone gateway with opening arch with beautifully framed mausoleum. तो जो ओपनिंग आर्च है वो रेड सैंडस्टोन की बनी हुई है। The tomb is laid out in a Charbagh style criss cross with paths and water courses. तो ये हमने चारबाग स्टाइल पहले मिडीवल इंडिया में भी पढ़ा हुआ है, तो वो क्लासेस आपको याद ही होंगी। Interspread with pools and fountains, और बीच में पूल्स एंड फाउंटेन्स भी हैं। The structure is placed on the northern extremity of the bagh instead of the middle to take advantage of the river bank. तो रिवर के एडवांटेज लेते हुए जो पूरा पूल्स का या फाउंटेन्स का, अ, चीज़ें हैं उसको मैच किया गया है। The straight path through the bagh reaches the plinth of the tomb where it is assessed the floor terrace of the edifice. तो जो स्ट्रेट पाथ है उसके बाद वो फ्रंट में ले आता है। At the corners of the terrace four tall tapering minarets one hundred and, uh, one hundred and thirty feet high. तो जो ये मीनार्स थी ये 130 फीट हाई हैं। The main body of the building is topped with a drum and a dome, four cupolas forming a beautiful skyline. The plinth, the walls of the structure and the drum dome are in different proportion to one another. Towards the west of the white marble faced tomb lies a red sandstone mosque and a similar construction in east to maintain the balance. तो यहाँ पे जो मॉस्क बना हुआ है वो मार्बल का नहीं है, वो रेड सैंडस्टोन का ही है। Marble for the building is quarried from Makrana mines in Rajasthan. ये इंपॉर्टेंट है कि मार्बल कहाँ से आया था, मकराना माइंस राजस्थान से आया था। And this white edifice is contrasted with the red sandstone of the surrounding structure. तो आसपास का सारा स्ट्रक्चर जो है वो लाल पत्थर का है, तो इसीलिए इसका जो वाइट कलर है मार्बल का वो उभर के आता है।
और मार्बल पे भी नक्काशियाँ की गई हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं, और यहाँ पे भी आप देख सकते हो पेट्रा ड्यूरा वाला work. The tomb structure is a square with the chamfers forming eight sides recessed with deep arches. The structural stylization produces in elevation of the building a variety of contrasting patterns, shades and solids and void effects. तो कई सारे आर्चेज हैं, कई सारे स्टाइल्स हैं जिससे कि बहुत अच्छा इफेक्ट आता है। All sides of the building, the twin elevation of the floor to the roof and roof to the pinnacle, और top with foliated crest of dome measures 186 feet high. तो ये जो मेन बिल्डिंग का जो टॉप है ये आपका 186 फीट बन जाएगा, ये बताया गया है। Interior arrangement of the mausoleum consists of a crypt below and a vaulted octagonal tomb chamber above with a room at each angle, uh, all connected by corridors. Light of every part of the building is obtained by means of carved and perforated jalis set in the arch recesses of the interior. तो सारी जगह पे ताज़ी हवा और रोशनी के लिए जालीज का सिस्टम बनाया गया है। Ceiling is as high as facade, creating a void with the help of a double dome. और सीलिंग हाई है, डबल डोम बनाया गया है। Four type of embellishments have been used with great effect for the interior and exterior surfaces of the Taj Mahal. These are stone carving in high and low relief of the walls, the delicate carving of the marble into jalis and graceful violet spiral ornaments on the pillars, and the creation of arabesques with petra dura, जो अभी हमने देखा था, yellow marble, jade, jasper on the walls of the tombstone, geometric designs with the tessellation. Geometric designs हैं, ये भी कहीं हद तक ज्योमेट्रिक डिजाइन है, इसके अंदर जब पत्थर लगा दिया तो वो आपका पेट्रा ड्यूरा हो गया, और ये आपकी कैलीग्राफी होगी जिसके अंदर कुरान वगैरह की आयतें लिखी हुई हैं, क्योंकि ह्यूमंस या एनिमल फिगर्स इस्लाम में बना है। Lastly, the art of the calligraphy is used with inlay jaspery in white marble to write Quranic verses. Calligraphy provided decorative element on the walls and a continuous connection with the Almighty. कि आपका गॉड के साथ कनेक्शन चल रहा है। नेक्स्ट आता है गोल गुंबद। गोल गुंबद ये है, इसके अंदर भी आपको चार मीनार दिख रही हैं और ऊपर से एक डोम दिख रहा है। Gol Gumbaz is in Bijapur, Bijapur district of Karnataka. It is the mausoleum of Muhammad Adil Shah, the seventh, uh, seventh Sultan of Adil Shah dynasty of Bijapur, built by the ruler himself. इसने अपने लिए खुद ही बनाया था। It is a striking edifice in spite of being unfinished. ये अनफिनिश्ड रह गया था लेकिन फिर भी बहुत शानदार है। The tomb is a complex of buildings such as gateway, Nakarkhana, mosque, sarai located within the large walled garden. तो अपने आप में ये टूम कंप्लीट, अ, एक सोल्यूशन प्रोवाइड करता है जिसके अंदर आपको बहुत सारे एलिमेंट्स देखने को मिल रहे हैं। ये ड्रम ऑफ डूम दिखाया गया है, डोम का जो ड्रम वाला एरिया है, और ये आपका विस्पर गैलरी है, इसके बारे में भी हम पढ़ेंगे। Gumbad is a monumental square building, square में है ये, रेक्टेंगल में नहीं है, top with a circular drum और which rest a majestic dome giving the building a nomenclature. It is built on the dark grey basalt and decorated plaster work. Each wall of tomb is 130 thirty five feet long and 110 feet high and 10 feet thick. With the drum and the dome, the building rises up to the height of 200 feet. The tomb has only one square chamber and a dome with a diameter of 125 feet. It covers an uninterrupted floor space of 18337 square feet, the second largest in the world. तो ये सब तो आपको डायमेंशंस दी हुई हैं, ये सब करने की ज़रूरत नहीं है, इतना एग्जैक्ट कोई भी पूछता नहीं है एग्जाम में। Tomb chamber contains the burial palace of the Sultan, his wives, relatives etcetera. तो जो भी सुल्तान की फैमिली थी उसके मरे हुए लोग यहीं पे दफनाए गए थे। इसके अंदर आर्च नेट्स का डिज़ाइन यूज़ किया गया है। तो ऐसे देखिए, ये भी आर्च होगी, ये आर्च होगी, फिर एक आर्च, एक आर्च, एक आर्च, एक आर्च। तो इस तरह से आपका आर्च वाला डिज़ाइन यूज़ किया गया है। The building has an amazing orchestral system. Along the drum of the dome there is a whispering gallery where sound gets magnified and echoed many times over. तो ये आपकी विस्पर गैलरी है, यहाँ पे अगर कुछ बोलते हैं तो वो कई बार गूंज के बाहर निकलती है। At four corners of the building are seven storeyed octagonal spires और मीनार like towers. These towers house the staircase leading to the top of the dome. The drum of the dome is decorated with foliation. A heavy bracket cornice resting on corbels is a distinctive feature of the facade. Gol Gumbad is a fine convergence of many styles located in medieval India. Monumentally majesty and grandeur, integral aspects of the architectural experience of India are associated with the buildings of Bijapur. While its structural peculiarities of dome, arches, geometrical proportions, and load-bearing techniques suggest Timurid and Persian styles, it is made of local material and decorated with the surface embellishment popular in the Deccan. तो अगेन इसके अंदर भी आपको फॉरेन एलिमेंट्स के साथ साथ इंडियन एलिमेंट्स देखने को मिलते हैं। जो डेकोरेशन है, मटेरियल है, वो सारा का सारा डेक्कन से रिलेटेड है। Four towers of the corners of the remnants of the turrets attached to the mosque, such as Kila ek Kwan Masjid and Purana Kila in Delhi. तो जो आपके चार कॉर्नर, चार टावर्स हैं कॉर्नर्स पे, वो एक तरह से मॉस्क के चार टावर्स की तरह लगते हैं। नेक्स्ट आता है Jama Masjid of Delhi. Large mosque spanning huge spaces also dotted the landscape of Indian continent, subcontinent in the medieval times. तो यहाँ पे सेरेमोनिक प्रेयर्स होती थी, जैसे कि हर फ्राइडे को जुम्मे की नमाज होती थी, तो उसके अंदर मिनिमम जो है फोर्टी मुस्लिम मेल्स होते चाहिए थे। तो बहुत सारे लोगों को अट्रैक्ट करने के लिए एक जगह पे इस तरह के बड़े बड़े मॉस्क बनाए जाते थे। At the time of the prayers on Friday, a khutbah was read out in the name of the first ruler and his laws for the limb were also read out. In the medieval times, the city had one Jama Masjid, which along with the immediate surrounding became the focus of the lives of the people, for both Muslims and non-Muslims. This happened because a lot of commercial and cultural activities were concentrated here, besides religious and indirect political activities. तो यहाँ पे बेसिकली इनडायरेक्ट पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ भी चलती थी और इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ भी चलती थी, जिससे कि हर शहर में जो जामा मस्जिद बनाया जाता था वो इंपॉर्टेंट सेंटर बन जाता था। Generally, such mosque was a large with an open area and courtyard surrounded on the three sides by cloisters and Qibla, Liwan on the west. तो लिवान का मतलब हो गया आपका हॉल, तो हॉल वाला जो एरिया है वो वेस्ट साइड में था।
It was here that the mihrab or the mimbar for the Imam was located. People faced the mihrab while offering prayers as indicated the direction of the Kaaba in Mecca. तो मेहराब की तरफ लोग मुँह करके जो है प्रेयर करते थे, क्योंकि कहा जाता था कि इस डायरेक्शन में ही मक्का है। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे वेस्ट साइड में आपको हॉल वाला एरिया दिख रहा है, ये कोर्टयार्ड हो गया, ये मेन एंट्रेंस हो गई जहाँ से आप मेनली एंटर करते हैं। ये आपका टैंक आ गया, ये आ गया आपका मेहराब जिस तरफ आपको मुँह करके जो है प्रेयर करनी है। ये आपका किबला आ गया और ये आपकी मीनार्स आ गई। So with this we have completed the chapter. तो हमारा चैप्टर कंप्लीट हो गया है। ये चैप्टर काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इस पे से क्वेश्चन भी बनता है, बट क्वेश्चन इतना डिटेल में नहीं बनेगा जितना हमने चैप्टर में पढ़ा। क्वेश्चन आपका उसी तरीके से बनेगा जैसा मैंने आपको मिडीवल इंडिया वाले कोर्सेज में कराया था कि ठीक है, जो dome and arch and dome design है, it was from borrowed from Central Asia, ठीक है, तो वो रॉन्ग हो जाएगा that it was borrowed from Roman Empire. तो वो वाला उसका करेक्ट आंसर है जो हमने इनिशियली भी पढ़ा कि टर्की से आया था, वो हमने पूरी क्रोनोलॉजी को पढ़ा हुआ है डिटेल में एंड शॉर्ट में हमने शुरू में भी रिवाइज किया था। तो अगर आप विजन आई ए एस वगैरह की टेस्ट सीरीज भी देखोगे उसमें भी इसी तरह से क्वेश्चन पूछा गया था। तो या फिर आपके टेक्निक्स के नाम पूछे जा सकते हैं, पेट्रा ड्यूरा टेक्निक में क्या होता है, तो उसमें जो हम कार्विंग्स होती हैं उसके अंदर कुछ भरते हैं, जैसे जेम्स भर दिए या कुछ भर दिए, या फिर जाली वर्क क्या हो गया तो जाली वर्क हो गया, तो इस तरह की चीज़ें आपसे पूछी जा सकती हैं। सो आई होप आपको लेक्चर्स अच्छे लगे होंगे एंड आपको कोई डाउट हो तो नीचे आप comment सेक्शन में पूछ सकते हो, हमारा Whatsapp group ज्वाइन कर सकते हैं एंड आप हमारा Telegram ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you for watching this video, have a nice day.